प्रेम में संभ्रमित अवस्था मन की, प्रेम में संभ्रमित अवस्था मन की, विवाह के लिए अनुमति परिवार की। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। इस श्रृंखला में हम मनुष्य जीवन के अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर वार्तालाप कर रहे हैं। वह विषय है प्रेम विवाह। ज्योतिष के अनुसार कुंडली में कुछ विशेष योग होते हैं जिस कारण प्रेम विवाह होता है। साथ ही कुछ योग ऐसे भी होते हैं कि जिससे प्रेम में धोखा मिलता है या प्रेम विवाह असफल होता है। कुंडली के ऐसे सभी योगों का हम राशि के अनुसार विस्तार से अध्ययन कर रहे हैं। उसमें आज हम कर्क राशि के कुंडली में जो प्रेम विवाह के विशेष योग होते हैं उन्हें समझने वाले हैं। यह संपूर्ण श्रृंखला ज्योतिष के अध्ययनकर्ताओं के साथ ज्योतिष प्रेमियों के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि विवाह मनुष्य जीवन का अत्यंत महत्वपूर्ण विषय होता है। ऐसा विषय कि जिस कारण हमारा संपूर्ण जीवन बदल जाता है या विचलित भी हो सकता है। इसीलिए आज के इस भाग को अंत तक देखें। एक और महत्वपूर्ण बात है कि जो चीज़ें आज मैं बताने वाली हूँ उन सभी को शास्त्रीय पद्धति से समझने का प्रयास करें। केवल कोई एक योग हमारी कुंडली में है इसलिए वैसा ही होगा, ऐसा अंदाजा कृपया कोई भी न लगाए। प्रेम विवाह की दृष्टि से विचार करें तो कुंडली में कुछ योग अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। चंद्रमा को मन का कारक माना जाता है। चंद्र शुक्र के संबंध से प्रेम विवाह संपन्न होता है। शुक्र और मंगल का गठबंधन भी प्रेम विवाह का गठबंधन माना जाता है। यहाँ तक कि यह गठबंधन कुंडली में कहीं पर भी हो उससे प्रेम विवाह हो सकता है। पंचमेश और सप्तमेश के योग से प्रेम विवाह संपन्न होता है। चंद्र अर्थात हमारा मन और शुक्र को विवाह का कारक माना जाता है। तो मंगल ग्रह महिलाओं की कुंडली में पति के सुख का कारक होता है। मंगल ग्रह साहस देता है, साहस करने के लिए प्रवृत्त करता है। इसीलिए यदि इन दो ग्रहों के गठबंधन योग, परिवर्तन योग, दृष्टि योग ऐसे संबंध हो तो कुंडली में प्रेम विवाह के योग निर्माण होते हैं। और कुछ योग होते हैं जिनके कारण मनुष्य को प्रेम होता है। जैसे पंचमेश यदि लग्न स्थान में हो तो प्रेम होता है। इसके विपरीत लग्नेश पंचम स्थान में हो तो मनुष्य स्वयं प्रेम की ओर जाता है, अर्थात वह पहले से ही निश्चित कर लेता है कि मुझे प्रेम विवाह करना है।
उस अनुसार वह उचित योजना भी बनाता है। इसके अलावा पंचमेश यदि अष्टम स्थान में हो तो प्रेमी से धोखा मिलता है, अर्थात आपका प्रेम केवल एक तरफा होता है और सामने वाला व्यक्ति केवल व्यवहार देखती है या उसे विवाह करने की इच्छा नहीं होती, वह केवल टाइम पास करती है। यह मानसिकता आजकल अधिक बढ़ गई है, जिस कारण ब्रेकअप अत्यंत सरल चीज हो गई है। एक ब्रेकअप, दो ब्रेकअप, ब्रेकअप पार्टी, पुनश्च नई मैत्री की पार्टी, ऐसे प्रकार विशेष रूप से बड़े शहरों में अधिक होने लगे हैं। तो पंचमेश यदि अष्टम स्थान में हो तो प्रेमी से धोखा मिलता है और अष्टमेश पंचम स्थान में है तो आप प्रेमी को धोखा देते हैं। यह भी एक योग कुंडली में देखने को मिलता है। राहु और केतु को नकारात्मक ग्रह माना जाता है। राहु ग्रह अंतर्जातीय अंतर्धर्मीय विवाह को दर्शाता है, तो केतु ग्रह विवाह के बाद शीघ्र ही दूरी निर्माण करता है। राहु का प्रेम थोड़ा अग्रेसिव होता है या उसे हम शक करने वाला व्यक्ति भी कहते हैं, तो केतु का प्रेम नज़रअंदाज करने वाला होता है। जीवन साथी को नज़रअंदाज किया जाता है, जिसका स्वाभाविक रूप से जीवन साथी को परेशानी होती है। विवाह का विचार करते समय कुंडली में कुछ योग ऐसे भी होते हैं जिस कारण विवाह में विलंब होता है, फिर चाहे वह प्रेम विवाह हो या आयोजित विवाह हो, उसमें विलंब होता है। विशेष रूप से कुंडली के सप्तम स्थान में यदि शनिदेव विराजमान हो और सप्तम स्थान पर उनकी दृष्टि हो या मूल कुंडली में उनकी स्थिति दूषित हो, वह पीड़ित हो, दुर्बल हो, पाप कर्तरी में हो, अशुभ ग्रहों के गठबंधन में हो, नीच अवस्था में हो, तो विवाह में विलंब होता है। इसके अलावा सप्तम भाव, भावेश और भाव का कारक शुक्र, यह तीनों ग्रह राहु, केतु, शनि और मंगल से संबंधित होने पर भी विवाह में विलंब होता है। कुछ स्थिति में तो विवाह होता ही नहीं है। इसीलिए प्रेम विवाह या आयोजित विवाह के पहले विवाह कब होगा, यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। मूल कुंडली में सप्तमेश अत्यंत दुर्बल अवस्था में हो, साथ ही शुक्र भी बलहीन हो, तो कभी-कभी विवाह न होने के योग भी निर्माण होते हैं। कुंडली के सप्तम स्थान में शनि मंगल का गठबंधन होने पर भी विवाह देरी से होता है। यदि हो भी जाए तो उसके बाद कई प्रकार की समस्याएं निर्माण हो सकती है।
ऐसे भी कुछ योग कुंडली में होते हैं। प्रेम विवाह के संदर्भ में मुख्य रूप से कुंडली का पंचम स्थान, पंचम स्थान का ग्रह पंचमेश और कुंडली का सप्तम स्थान, सप्तमेश सप्तम स्थान का ग्रह आपका राशि स्वामी और लग्नेश, नवमांश कुंडली। प्रेम विवाह करने के लिए बड़ा साहस लगता है, इसलिए कुंडली का तृतीय स्थान, ऐसी सभी चीज़ों को देखना अत्यंत आवश्यक होता है। प्रेम विवाह और आयोजित विवाह के साथ आज के समय काल में तीसरा प्रकार भी शुरू हुआ है। कई वर्षों का परिचय होता है, फिर विवाह के लिए किसी और की खोज करने की अपेक्षा इन्हें ही पूछ कर देखते हैं। उस अनुसार परिचय द्वारा विवाह करने की एक नई पद्धति शुरू हुई है। पंचमेश और सप्तमेश की प्रवृत्ति यदि समान हो तो विवाह सुखकर हो सकता है, लेकिन यदि एक दूसरे के विपरीत हो, अर्थात शनि और रवि हम आदर्श शत्रु मानते हैं, या मंगल और बुध की मूल प्रवृत्ति ही भिन्न है। मंगल अर्थात साहस तो बुध का अर्थ बालिशता होती है। गुरु और शुक्र जैसे पंचमेश और सप्तमेश में विरुद्ध प्रवृत्ति का संबंध आता है तो भी विवाह में बाधाएं उत्पन्न होती है, क्योंकि गुरु यानी देवगुरु और शुक्र यानी राक्षस गुरु। वैवाहिक जीवन में प्रश्न निर्माण होते हैं। अब हम कर्क राशि के अनुसार कुंडली में कौन से योग होने पर प्रेम विवाह होने की संभावना होती है, इसे विस्तार से समझते हैं।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
अत्यंत संवेदनशील लोगों के राशि के रूप में कर्क राशि की विशेष पहचान है, जल तत्व की और चर राशि के रूप में भी उसकी पहचान है। बार बार और अति शीघ्र मूड बदलना यह कर्क राशि का मूल गुणधर्म माना जाता है। कर्क लोगों की विशेषता है कि उन्हें अपना परिवार अत्यंत प्रिय होता है। परिवार के विरोध में जाकर वे कोई भी कार्य करना पसंद नहीं करते हैं। कई बार उनके संदर्भ में ऐसा भी होता है कि उन्हें प्रेम होता है, जब वे अपने प्रेमी के साथ होते हैं तब उन्हें उसकी बातें उचित लगती है, और उस चीज़ को यदि परिवार से विरोध हो तो उन्हें परिवार की बात उचित लगती है। संक्षेप में, सामने जो व्यक्ति हो उसकी बातें उन्हें उचित लगती है, उस अनुसार वे विचार करते रहते हैं। विचार करने के लिए अधिक समय लेते हैं। अंत में परिवार के लोग उनका विवाह कर देते हैं।
परिवार से अनुमति मिलने पर ही यह लोग प्रेम विवाह करते हैं। यह कर्क राशि के जातकों की विशेषता कही जा सकती है। कुंडली में ग्रहों की स्थिति अनुचित न हो तो यह लोग सामान्य रूप से परिवार के विरोध में जाकर प्रेम विवाह का विचार नहीं करते हैं। उनका जीवन साथी अत्यंत परिश्रमी होता है, शांति से सौम्यता से विचार करने वाला होता है। किसी भी चीज में विचार करने के लिए वह समय लेता है। साथ ही महत्वपूर्ण बात है कि कर्क जातकों के स्वभाव के विपरीत उनके जीवन साथी का स्वभाव होता है। कुल मिलाकर कर्क जातक मूल रूप से आयोजित विवाह को प्राथमिकता देते हैं, लेकिन कर्क राशि के कुंडली में कुछ योग ऐसे होते हैं जिस कारण उनका प्रेम विवाह होता है। उसमें मुख्य रूप से कुंडली के सप्तम स्थान में यदि मंगल ग्रह विराजमान है तो प्रेम विवाह के योग निर्माण होते हैं, लेकिन उसी समय राशि में चंद्रमा की उपस्थिति होनी चाहिए, क्योंकि वहां से चंद्रमा की दृष्टि सीधे सप्तम स्थान के मंगल पर पड़ती है, जिस कारण प्रेम विवाह का योग निर्माण होता है। कर्क राशि की दृष्टि से प्रेम विवाह का दूसरा योग है कि कुंडली में मंगल और शनि यह दो ग्रहों का गठबंधन किसी भी स्थान में होने पर प्रेम विवाह का योग निर्माण होता है। इसके अलावा शुक्र और चंद्रमा यह दो ग्रह राशि में विराजमान हो और सप्तम स्थान में मंगल ग्रह विराजमान हो तो प्रेम विवाह के योग निर्माण होते हैं। चंद्रमा और शुक्र इन दो ग्रहों का गठबंधन यदि कुंडली में के तृतीय स्थान में हो और उसी समय मंगल ग्रह भाग्य स्थान में विराजमान हो तो ऐसे जातकों की कुंडली में प्रेम विवाह के योग निर्माण होते हैं। और कुछ महत्वपूर्ण योग कहे जाए तो राशि में चंद्रमा विराजमान है और सप्तम स्थान में मंगल शनि विराजमान होने पर भी प्रेम विवाह के योग बनते हैं। फिर अब प्रश्न यह उपस्थित होता है कि सप्तम स्थान का शनि क्या विवाह में विलंब करता है? तो इस स्थिति में वैसा नहीं होता है, क्योंकि कर्क राशि के सप्तम स्थान में शनिदेव की मकर राशि आती है। उस राशि में मंगल ग्रह उच्च अवस्था को प्राप्त होता है, जिस कारण शनिदेव का विलंब का प्रभाव कम हो जाता है और प्रेम विवाह का बड़ा योग निर्माण होता है। कर्क राशि के धन स्थान में सिंह राशि आती है। यदि वहाँ शनिदेव विराजमान हो और चतुर्थ स्थान में मंगल और शुक्रदेव का गठबंधन हो तो प्रेम विवाह के योग बनते हैं।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
और कुछ योग कहे जाए तो राशि में मंगलदेव विराजमान हो और चतुर्थ स्थान में शनिदेव विराजमान होने पर भी प्रेम विवाह के योग बनते हैं।
क्योंकि वहाँ मंगल देव की अर्थात पंचमेश की दृष्टि सप्तमेश पर होती है। साथ ही सप्तमेश की दृष्टि भी पंचमेश पर होती है। सप्तमेश उच्च राशि में हो, पंचमेश नीच राशि में होता है, जिस कारण पंचमेश का नीचभंग भी होता है। ऐसे जातकों का विवाह के बाद मानसिक स्थैर्य बढ़ता है। इसके अलावा मंगल ग्रह यदि स्वराशि में और शनि देव कर्क राशि में होने पर भी प्रेम विवाह के योग बनते हैं। मंगल ग्रह उच्च अवस्था में शनि देव मेष राशि अर्थात अपनी नीच राशि में होने पर भी नीच भंग राजयोग होता है, जिस कारण कुंडली में प्रेम विवाह के योग निर्माण होते हैं। यहाँ शनि की दृष्टि सप्तम स्थान के मंगल पर और मंगल की दृष्टि दशम स्थान के शनि पर होती है, जिस कारण शनि का नीचभंग होता है। परिणाम स्वरूप ऐसे जातकों की विवाह के बाद बड़ी उन्नति होती है, अर्थात वह उन्नति संघर्ष के बाद होती है, क्योंकि नीचभंग राजयोग में संघर्ष के बाद सफलता प्राप्त होती है। जैसा हमने पहले भी देखा, प्रेम विवाह में पंचमेश, सप्तमेश, राशि स्वामी, तृतीयेश, लाभेश यह ग्रह महत्वपूर्ण होते हैं। इन सभी ग्रहों पर प्रेम विवाह के योग, प्रेम विवाह में निर्माण होने वाली बाधाएं, विलंब, वैवाहिक सौख्य जैसी सभी चीजें निर्भर करती है। उस अनुसार जब हम विचार करते हैं तो कर्क राशि के लिए पंचमेश और सप्तमेश इन दो ग्रहों के स्वभाव मूल रूप से अंतर दिखाई देता है। मंगल का अर्थ साहस, आक्रामकता और शनि का अर्थ विलंब और सौम्यता होता है। कुंडली के पंचम स्थान से जब हम जातक की पसंद को देखते हैं तो कुंडली के सप्तम स्थान से हम वैवाहिक जीवन साथी को देखते हैं। पंचम और सप्तम इन दो स्थानों में यह प्राकृतिक रूप से जो भिन्नता होती है उस कारण कर्क जातक विवाह के बाद कभी भी समाधानी नहीं होते। मुझे जीवन साथी अच्छा मिला, लेकिन कुंडली में शनि और मंगल यदि उचित राशि में मिल जाए तो उस स्थिति में बदलाव होता है, अन्यथा कर्क राशि के अष्टम स्थान में भी शनिदेव की राशि आती है, जिस कारण विवाह के बाद विवाद बढ़ते हैं। उसमें भी आश्लेषा नक्षत्र हो तो विवाद अधिक बढ़ते हैं। इसीलिए यदि आपकी कर्क राशि हो और विवाह के योग हो तो आपने सोच समझकर निर्णय लेना चाहिए। इसके अलावा कुंडली में शुक्र और राहु इन दो ग्रहों के गठबंधन होने पर भी प्रेम विवाह की संभावना निर्माण होती है, लेकिन इस गठबंधन को यदि उचित राशि बल और स्थान बल न मिले तो विवाह के बाद संघर्ष की तीव्रता बढ़ जाती है। शुक्र पर यदि मंगलदेव की दृष्टि हो, अर्थात शुक्र और राहु के गठबंधन पर मंगलदेव की दृष्टि हो, तो ऐसे जातक के विवाह बाह्य संबंध होने पर की भी संभावना रहती है।
जिस कारण उनके वैवाहिक जीवन में समस्याएं निर्माण होती है। इसीलिए कर्क जातकों ने इस संदर्भ में सावधान रहना चाहिए। सभी चीज़ों का गंभीरता से विचार करना चाहिए, क्योंकि विवाह से मनुष्य जीवन को पूर्णत्व मिलता है। साथ ही वैवाहिक जीवन में रिश्तों को निभाना आवश्यक होता है। इन सभी चीज़ों का विचार करें तो कर्क राशि के जातकों ने प्रेम विवाह न करना कभी भी उचित माना जाता है। यदि आप प्रेम विवाह करते भी हैं तो जीवन को सहजीवन के रूप में जीना चाहिए। उसके लिए विवाह से पहले ही सभी चीज़ों को समझ लेना चाहिए। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के कुंडली में कौन से विशेष ग्रह योग होने पर प्रेम विवाह होता है, यह समझाने के लिए हमने बारह वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। अगर जानकारी अच्छी लगे तो कमेंट सेक्शन में जय ज्योतिष लिखना न भूलें। अगले भाग में अगले राशि के ग्रह योग हम समझते हैं। हम पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।